स्वागत है आपका divyahimachaltv में। शाम के छह बज चुके हैं और प्रदेश की तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्ष आ चुके हैं। कई लेटेस्ट अपडेट्स आज इस बुलेटिन में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। देखिए, विशेष तौर से आज इस बुलेटिन में बड़ी बात करेंगे OPS को लेकर, क्योंकि मुख्यमंत्री सुक्खू को चिट्ठी भेजी गई है। आखिरकार किस वर्ग की ओर से, ये किस महकमे से जुड़ी जानकारी हम लेकर आए हैं, जानकारी आपको बारीकी से देने वाले हैं। एरियर और डीए पर अब घमासान होने वाला है, कुछ ऐसे संकेत कर्मचारी नेताओं की ओर से दिए जा रहे हैं। हालांकि इसमें कुछ कर्मचारी नेता ऐसे भी हैं जो पूर्व में कर्मचारी नेता का दायित्व निभा चुके हैं, लेकिन अब अल्टीमेटम इन्होंने दे दिया है कि जल्दी ही आंदोलन का रास्ता ये पकड़ने वाले हैं। क्या कुछ इनकी ओर से कहा गया है और कैसा रिएक्शन इस पर सरकार की ओर से सामने आया है, ये भी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। तीसरी बात करेंगे भाजपा के उन नेताओं को लेकर जिन पर बड़ी गाज गिरने वाली है। अभी देखिए, सबसे पहले लोकसभा चुनाव हुए, उसके बाद अभी फिर से उपचुनाव भी हुए हैं। लोकसभा चुनावों के साथ भी हालांकि छह उपचुनाव हुए थे, लेकिन बगावती सुर सबसे ज्यादा भाजपा में देखने के लिए मिले हैं। और अब ये कौन-कौन से नेता हैं जिन पर गाज गिर सकती है, इसके लिए जरूरी बैठक बुला ली गई है भाजपा की ओर से, कब और कहां, ये भी अपडेट हम आपको देने वाले हैं। JBT नियुक्तियों में एक दफा फिर पेच फंस गया है। देखिए, टीजीटी को लेकर तो ऑर्डर्स जारी हो गए और बिल्कुल यहाँ पोस्टिंग स्टेशंस के साथ ये ऑर्डर्स जारी हुए हैं, लेकिन JBT अभ्यर्थियों में अभी भी इंतजार ही बना हुआ है। तो ये जानकारी भी हम आपको देंगे, लेकिन शुरुआत मौसम से करना चाहेंगे, क्योंकि 20 जुलाई तक अभी मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। अधिकांश क्षेत्रों में मेघ बरसने वाले हैं। 10 जिलों में ये बारिश को लेकर अलर्ट जारी हुआ है। हालांकि इस बार मानसून काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर पड़ गया है, इसका कुछ असर हमें देखने के लिए मिल नहीं रहा है। आज की भी बात करें तो देखिए, धुंध छाई रही, लेकिन मेघ बरसे नहीं है और बागवानों को काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार है इस बात का कि आखिरकार कब तक मेघ बरसते हैं, क्योंकि फसलें बुरी तरह से प्रभावित हो रही है। सेब की पत्तियों में तीन रोग लग गए हैं। एक उसका मुख्य कारण ये भी बताया जा रहा है कि जो सूखा पड़ा है उस वजह से ये सेब की पत्तियों में रोग लग रहे हैं। तो बड़ा नुकसान आने वाले समय में बागवानों के लिए ये साबित हो सकता है। किन्नौर में लैंडस्लाइड होने की जानकारी सामने आई है। ये किन्नौर के निगुलसरी में एक दफ़ा फिर लैंडस्लाइड हुआ। हालांकि पहले भी कई दफ़ा ये भूस्खलन इस रोड पर हो चुका है, लेकिन जेसीबी मशीन पूरी तरह से लैंडस्लाइड की जद में आ गई और चालक को गंभीर चोटें लगी हैं, उसे उपचार के लिए अस्पताल पहुंचा दिया गया है। और इस रोड पर काफ़ी ज़्यादा सावधानी बरतने के लिए इसी वजह से कहा जाता है, क्योंकि किसी भी वक्त बड़ी बड़ी चट्टानें सड़क पर आ जाया करती हैं। देखिए, क्योंकि मौसम से जुड़ी हम आपको जानकारी दे रहे हैं तो कृष्णा नगर वार्ड जो कि शिमला में है, इससे जुड़ी अपडेट भी दे देते हैं। इंस्पेक्शन टीम यहां सोमवार को पहुंचने वाली है। ये नगर निगम की ओर से बुलाई गई है। पहले भी कृष्णा नगर वार्ड की मिट्टी को लेकर यहां जांच पड़ताल हुई थी, लेकिन कोई रिपोर्ट सामने आई नहीं है। और अभी भी बहुत सारे मकान वहां ऐसे हैं जो कि हवा में लटके हुए हैं। जिन लोगों के मकान ढह गए थे, अभी तक आशियाना उन्हें उपलब्ध नहीं करवाया गया है, यानी कि रहने की एक सही व्यवस्था जहां परमानेंटली वो रह सके, ऐसी कोई व्यवस्था सरकार की ओर से की नहीं गई है और बाकी के मकान भी खतरे की जद में बताए जा रहे हैं। इसीलिए इंस्पेक्शन के लिए टीम वहां पहुंचने वाली है। ऐसे मकान जो ढहने वाले होंगे उन्हें लेकर जल्दी ही कुछ एक कदम उठा लिए जाएंगे। तो ये कृष्णा नगर वार्ड से जुड़ी जानकारी हम आपके लिए लाए थे। अब बात करना चाहेंगे नाहन से जुड़ी, क्योंकि यहाँ पर मुस्लिम समुदाय के लोग काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, यानी कि संख्या बहुत ज़्यादा है और मुस्लिम समुदाय में ही दो पक्षों के बीच झड़प का मामला सामने आया है। दरअसल आज क्योंकि मुहर्रम थी और इस बीच ताजिया को लेकर भी यहाँ जुलूस निकाला जाता है और ताजिया का जुलूस निकालने पर ही दोनों पक्षों के बीच पहले बहस हुई और बाद में बात फिर मारपीट तक पहुंच गई। तीन लोग इसमें घायल हो गए हैं, दो लोगों को अस्पताल पहुंचा दिया गया था, तीसरे को ज़्यादा गंभीर चोटें नहीं लगी थी। लेकिन बड़ी बात यह है कि दोनों ही पक्ष मुस्लिम समुदाय के थे और ताजिया जुलूस निकालने पर ये तनावपूर्ण माहौल वहां पर बन गया। देखिए, पिछले कई वर्षों से जो सुन्नी समुदाय है उसकी ओर से ही ताजिया जुलूस वहां पर निकाला जा रहा था, लेकिन इस बार ये मांग अंजुमन इस्लामिया की ओर से की गई। जो अंजुमन इस्लामिया के अध्यक्ष हैं उनके साथ ही हालांकि धक्का मुक्की करने का मामला सामने आया और ये भी अधिकारी की ओर से जानकारी दी गई है कि कुछ दिन पहले जो इस पूरे मामले में अधिकारी के समक्ष सुनवाई हुई थी उसमें फैसला ये लिया गया था कि जो अंजुमन इस्लामिया है इन्हें ताजिया कमेटी के गठन के लिए अभी एनओसी नहीं दिया जा सकता है। तो इन्हें ये एनओसी नहीं दिया गया था, जिसके बाद दोनों ही पक्ष आमने सामने आ गए और ये जुलूस निकालने पर बड़ा हंगामा एक तरीके से हुआ है। हालांकि अभी पुलिस में भी ये कंप्लेंट जा चुकी है, लेकिन जो गंभीर रूप से दो लोग घायल हो गए थे उन्हें अस्पताल पहुंचा दिया गया है और उपचार उनका चल रहा है। इसके बाद जो भी रिपोर्ट इस मामले में आती है बिल्कुल हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। एक दफ़ा फिर देखिए जल शक्ति विभाग की कार्यप्रणाली पर सवाल उठे हैं। ये मामला हम परवाणु से जुड़ा बताना चाहेंगे आपको। ये परवाणु में टकसाल पंचायत है और अम्बोटा गांव बताया जा रहा है, जहां पानी के टैंक में मृत पक्षी बताए जा रहे हैं और वीडियो के जरिए भी इस बात का खुलासा हुआ है। मरे हुए पक्षी इस पानी के टैंक में थे और पूरे गांव के लिए इसी टैंक से पानी की सप्लाई जा रही थी। जल शक्ति विभाग से जब इस बारे में बात हुई तो विभाग ने ये क्लियर किया है कि पानी का टैंक पंचायत के पास था, रखरखाव का जिम्मा पंचायत को ही दिया गया था। पानी की सप्लाई टैंक में भले ही जल शक्ति विभाग की ओर से की जा रही हो, लेकिन रखरखाव का जिम्मा पंचायत के पास था। लेकिन पंचायत के प्रतिनिधियों का ये कहना है कि पहले इस पानी के टैंक के ऊपर ढक्कन बिल्कुल लगाया गया था, लेकिन ये ढक्कन जिसने भी हटाया है उस पर यहाँ स्ट्रिक्टली एक्शन लिया जाएगा। गंभीरता से अब इस बात की जांच होने वाली है। लेकिन इस पूरे मसले में सबसे ज़्यादा ग्रामीण पिसते हुए नजर आ रहे हैं, जिन ग्रामीणों की ओर से शिकायत ये की जा रही है कि इतने दिनों से वो पानी पी रहे थे और इसमें मरे हुए पक्षी थे, कोई रोग भी उन्हें लग सकता है, डायरिया उन्हें हो सकता है। कुछ एक पंचायतों में पहले भी इस तरह के मामले सामने आए हैं अन्य जिलों में, और फिर जल शक्ति विभाग की कार्यप्रणाली पर ही सवाल उठे थे। इस बार भी कुछ ऐसा ही हो रहा था, लेकिन यहाँ विभाग ने क्लियर कर दिया है कि जो पानी का टैंक था वो विभाग के दायरे में नहीं आ रहा था, उसका रख रखाव का जिम्मा पंचायत के प्रतिनिधियों को दिया गया था। तो सवाल भी पंचायत के प्रतिनिधियों से ही इस पर होना चाहिए। अब देखना होगा कि जांच के बाद क्या कुछ पता चलता है। ये जो पानी के टैंक के ऊपर से ढक्कन हटाया गया है, आखिरकार ये किसने किया था, किसकी साजिश थी, कोई शरारती तत्व थे या बच्चों का काम था? फिलहाल गंभीरता से इस पर अब जांच होने वाली है। यह आश्वासन पंचायत के प्रतिनिधियों की ओर से दिया गया है और टकसाल पंचायत के अम्बोटा गांव का ये मामला है। देखिए, भाजपा विधायक सुधीर शर्मा पर कांग्रेस की ओर से बड़ी टिप्पणी की गई है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के प्रधान मीडिया सलाहकार नरेश चौहान की ओर से आज ये स्टेटमेंट दी गई है मीडिया के समक्ष कि सुधीर शर्मा तो अब यहाँ प्रदेश भाजपा के लीडर्स को भी मुंह नहीं लगा रहे हैं, बल्कि सीधा राष्ट्रीय स्तर पर भाजपा लीडर्स से जाकर मुलाकात कर रहे हैं। और नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर को, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल को जल्दी ही इस बारे में सोच विचार करना चाहिए। उन्होंने एक ऐसे नेता को पनाह दी है जो दगाबाजी करके उस पार्टी में आया है, अब जीत हासिल कर ली है, तो यहाँ के लीडर से कुछ पूछना, उनके साथ बैठना भी ज़रूरी नहीं समझ रहे, सीधा राष्ट्रीय स्तर के लीडर्स के साथ जाकर बातचीत हो रही है। दूसरी बात इन्होंने ये कही कि अब जो परिणाम सामने आए हैं उसके बाद नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने अगली डेट नहीं बताई कि वो फिर कब सरकार को गिराने वाले हैं। दरअसल इससे पहले दो से तीन दफा नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने ये बयान दिया था कि पहले तो उनका ये मानना था लोकसभा चुनावों के बाद सरकार गिर जाएगी, फिर उनका ये कहना था कि ये जो तीन उपचुनाव हुए हैं इसके बाद सरकार गिर जाएगी। तो इसी पर चुटकी लेते हुए ये नरेश चौहान ने कहा है कि अगली डेट अभी तक नेता प्रतिपक्ष ने नहीं बताई, शायद वो इस बार लेट हो गए हैं। अब जनता ने उन्हें सबक सिखा दिया है और साथ ही साथ मिसाल पेश की है, सिर्फ himachal में नहीं बल्कि बाकी के राज्यों में भी कि खरीद फरोख्त की राजनीति को जनता कभी भी माफ नहीं करेगी। आड़तियों के लिए कुछ एक नए नियम बनाए गए हैं। सेब सीजन की शुरुआत हो गई है, लेकिन बागवानों के साथ हर साल ठगी के मामले सामने आते हैं। ऐसे ठगी के मामलों को रोका जा सके इसके लिए तरह-तरह के कदम एपीएमसी की ओर से भी उठाए जा रहे हैं और सबसे ज्यादा नियम या सख्ती इस बार आड़तियों के साथ बरती जा रही है। पहले तो ये जानकारी सामने आई थी कि आड़तियों को पंजीकरण करवाना होगा, एक तरह से रजिस्ट्रेशन करवाना होगा वहीं एपीएमसी की समिति के पास जाकर, और जो उनके साथ लदानी आएंगे उनकी भी यहाँ रजिस्ट्रेशन करवाने की बात हुई थी। लेकिन अब दूसरा फैसला ये ले लिया गया है कि रजिस्ट्रेशन के साथ साथ ही इन्हें सिक्योरिटी फीस भी देनी होगी। मान लीजिए कोई बड़ा कारोबारी है जो करोड़ों में सेब का कारोबार करता है तो 25 से 30 लाख तक की सिक्योरिटी फीस उसे जमा करवानी होगी समिति के पास। कोई नया आड़ती है तो फिर उसे ढाई लाख रुपए फीस जमा करवानी होगी। मध्य तरह का कोई कारोबारी है, यानी कि एक तरह से करोड़ों में जिससे मुनाफा नहीं हो रहा है लेकिन काफ़ी वर्षों से जो यहाँ आड़ती के तौर पर अपना कारोबार कर रहा है फल मंडी में, उसे 5 लाख रुपए सिक्योरिटी फीस के तौर पर जमा करवाने होंगे।
जब ये सिक्योरिटी फ़ीस जमा करवाएँगे उसके बाद ही अपना कारोबार कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद फ़ायदा बागवानों का भी होगा क्योंकि ठगी के मामले कम हो पाएँगे। हालाँकि इसके लिए स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन भी कर दिया गया है। मौके पर वहाँ पुलिसकर्मी मौजूद रहने वाले हैं। किसी के साथ ठगी होती है, बहस बसाई होती है, झड़प का मामला सामने आता है तो तुरंत प्रभाव से ऐसे मामलों को फिर निपटाया जा सकेगा। लेकिन ये बड़ी बात हम कहना चाहेंगे, शिमला और किन्नौर में दो सौ बासठ आरती पहले से ही पंजीकृत हैं। ये पहले से इन्होंने अपनी रजिस्ट्रेशन करवाई है, लेकिन समिति के पास इन्हें अपनी सिक्योरिटी फीस यानी कि धरोहर राशि भी जमा करवानी होगी। ये इनके लिए मैंडेटरी एक तरह से यहाँ कर दिया गया है। अब आना चाहेंगे उस चिट्ठी पर जो कि मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू को भेजी गई है, क्योंकि देखिए ओल्ड पेंशन स्कीम यूँ तो हर डिपार्टमेंट में ही लागू हो गई है और इसका लाभ मिलना भी पेंशनर्स को शुरू हो चुका है, लेकिन बिजली बोर्ड अभी तक इस दायरे में नहीं आ पाया है। कर्मचारी बहुत परेशान हैं और ये पावर इंजीनियर्स हैं जिनकी ओर से मुख्यमंत्री को चिट्ठी लिखी गई है। इन्होंने मुख्यमंत्री को अवगत करवाया है कि जो 2003 इलेक्ट्रिसिटी एक्ट है वो बाकी राज्यों में भी सरकारें लागू कर रही है, himachal में पहले से लागू कर दिया गया है। इस एक्ट में कहीं भी ऐसा प्रावधान नहीं है कि जो पावर इंजीनियर्स हैं उनके लिए OPS बहाल नहीं हो सकती। जब बाकी वर्गों को, बाकी कर्मचारियों को ये सहूलियत दी जा रही है तो इनके लिए भी OPS बहाल होनी चाहिए। और दूसरी बात, राष्ट्रीय स्तर पर दरअसल पावर इंजीनियर्स की ओर से ये मांग उठाई जा रही है। ऐसे राज्य जहाँ OPS अभी बहाल नहीं हुई है, एनपीएस ही है, तो वहाँ एनपीएस के दायरे में इन्हें लिया जाए, ये मांग रख रहे हैं। जहाँ OPS बहाल हो गई है, जैसे himachal की हम बात करें और बाकी भी ये तीन से चार के करीब ऐसे राज्य है कांग्रेस शासित राज्यों में ही, क्योंकि सबसे पहले OPS बहाल हुई है दोबारा से। एनपीएस स्कीम पहले OPS ही होती थी, फिर एनपीएस स्कीम बहाल कर दी गई थी और एनपीएस के बाद अब कांग्रेस शासित राज्यों में फिर से OPS बहाल हो गई है। तो ऐसे में इनकी ओर से मांग ये रखी जा रही है कि जल्द से जल्द इस वर्ग को भी OPS का लाभ दिया जाए। और बाकी जो कर्मचारी यूनियन है बिजली बोर्ड में, खैर वो तो कई आंदोलन भी कर चुके हैं, बिजली बोर्ड का घेराव भी कर चुके हैं, एमडी को लेकर भी कई तरह की शिकायतें कर चुके हैं, स्थायी एमडी दिया जाए ये भी डिमांड रख रहे हैं, लेकिन किसी मांग पर कोई गौर होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। कोई हलचल हमें सचिवालय में ऐसी नजर नहीं आ रही है। काफ़ी ज़्यादा लेट लतीफ़ी अब बरत दी गई है, लेकिन इसके बाद क्या कुछ होता है देखना होगा, क्योंकि इससे पहले कोड ऑफ कंडक्ट भी लगा हुआ था जिस वजह से कर्मचारी शांत बैठे थे। अब प्रेस नोट्स आने लगे हैं इन कर्मचारियों की ओर से और जल्द ही इन्हें सड़कों पर अब उतरने के लिए मजबूर ना किया जाए, ये भी चेतावनी बार बार सरकार को ये दे रहे हैं। देखिए, इस बार टीचर अवार्ड लेना भी आसान नहीं रह गया है। कई तरह के मापदंड इस पॉलिसी में ऐड कर दिए गए हैं और ये नए प्रावधान हम देख रहे हैं। शिक्षकों ने शायद ही सोचा होगा कि इतना ज़्यादा मुश्किल भी अवार्ड लेना इनके लिए हो सकता है। पहली बात तो ये है कि 16 जुलाई से लेकर 30 जुलाई तक ये आवेदन कर सकते हैं, यानी कि ये पिछले कल से प्रक्रिया शुरू हो गई है आवेदन देने की। इसके बाद फिर 5 अगस्त को जिला स्तरीय कमेटी आवेदनों की छंटनी करेगी। 7 अगस्त को निदेशालय ये सभी आवेदन भेज दिए जाएंगे और 10 से 20 अगस्त के बीच यहाँ एक तरह से छंटनी होने वाली है निदेशालय में। और ये भी देखा जाएगा कि कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने नीट, जेई और बाकी प्रतियोगी परीक्षाएं पास की हैं एक शिक्षक के कार्यकाल में। यानी कि मान लीजिए किसी एक शिक्षक ने आवेदन किया है तो आवेदन करने वाले शिक्षक के कार्यकाल में कितने ऐसे बच्चे हैं जो प्रतियोगी परीक्षाओं में पास हो पाए हैं, ये भी चेक होने वाला है, स्पॉट मूल्यांकन होने वाला है। दूसरी बात, स्कूल्स में विजिट किया जाएगा एक स्पेशल टीम की ओर से, जिसमें एकेडमिक परफॉर्मेंस शिक्षकों की जानी जाएगी, बच्चों से बात होने वाली है और बच्चों के लिए तो यहाँ वीडियो भी जारी किए जाएंगे। जब बच्चे अपना रिस्पॉन्स देंगे उस शिक्षक के लिए तो फिर बच्चों की वीडियोस रिकॉर्ड होने वाली है और यही वीडियोस बाद में फंक्शन के दौरान भी दिखाई जाएंगी। पूरी प्रेजेंटेशन दरअसल इस पर एक तरह से तैयार हो रही है। जो पांचवा चरण है वो सबसे ज़्यादा हैरान करने वाला है, क्योंकि जो स्टेट कमेटी बनाई गई है, स्टेट कमेटी के समक्ष इंटरव्यू और प्रेजेंटेशन भी शिक्षकों को देनी होगी। यानी कि जो पांचवें चरण तक कुछ एक शिक्षकों की छंटनी होगी, उन्हें प्रेजेंटेशन देनी होगी, इंटरव्यू देना होगा और उससे पिछली परफॉर्मेंस भी उनकी देखिए बाकी के चरणों में देखी जा रही है। और छात्र इनके बारे में क्या राय रखते हैं ये सबसे ज़्यादा अहम रहने वाला है। तो जो शिक्षक आवेदन करने वाले हैं इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि कैसी छवि है उनकी यहाँ छात्रों के समक्ष, ये देखना काफ़ी ज़्यादा रोचक रहने वाला है, क्योंकि छात्र ही उनके बारे में जानकारी देने वाले हैं। ये वीडियो रिकॉर्ड की जाएगी, एक प्रेजेंटेशन के तौर पर तैयार होगी और फंक्शन वाले दिन ये भी बताया जाएगा कि किस शिक्षक को आखिरकार किस वजह से सम्मानित किया जा रहा है, किस तरह की छाप उसने अपनी छात्रों पर छोड़ी है। देखिए, एरियर और डीए पर अब घमासान होने वाला है। सिर्फ मौजूदा समय के कर्मचारी नेता नहीं बल्कि पूर्व में जो कर्मचारी नेता रह चुके हैं उनकी ओर से भी अल्टीमेटम दिया जा रहा है। ये बात गोपाल दास वर्मा की ओर से कही गई है कि कर्मचारी, पेंशनर्स और बेरोजगार तीनों ही परेशान हैं। अठारह महीने बीत गए हैं लेकिन सरकार की ओर से कोई कदम अभी तक नहीं उठाया गया है और ये अपने एरियर डीए को लेकर अब संघर्ष का रास्ता अपनाने वाले हैं। जल्दी ही बाकी कर्मचारी संगठनों के साथ एक बैठक होने वाली है गोपाल दास वर्मा की, जिसमें तय किया जाएगा कि संघर्ष की नीति आखिरकार किस तरह से अपनाई जाए। इसके लिए एक रणनीति तैयार की जाएगी और उसके बाद फिर ये सड़कों पर उतरेंगे। अब एरियर डीए के लिए और ज़्यादा इंतज़ार ये नहीं करने वाले हैं और बेरोजगार युवाओं को भी अभी तक नौकरियां नहीं दी गई है, इस बात का भी इनमें इंतज़ार ही बना हुआ है। हालांकि डीए और एरियर पर तो देखिए यहाँ इंतज़ार हो ही रहा है, लेकिन मेडिकल रिइंबर्समेंट को लेकर भी कई तरह की शिकायतें सामने आई हैं। सबसे पहले बुरे हालात एचआरटीसी में ही चल रहे थे, लेकिन तकरीबन अब हर विभाग से कुछ ना कुछ कंप्लेंट सामने आ रही है। कर्मचारी ये बर्दाश्त नहीं करेंगे, जल्दी ही अपने लिए आवाज़ उठाने वाले हैं और समय रहते ही एरियर और डीए का भुगतान इन्हें नहीं तो कर दिया जाए। बार बार ये मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से हवाला दे दिया जाता है कि प्रदेश की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, ऐसे में OPS भी बहाल कर दी गई है, बाकी भी कर्मचारियों की देनदारियां बच रही हैं, तो ज़रूर इसके लिए कोई ना कोई रास्ता जल्दी निकाला जाएगा। लेकिन अब अठारह महीने बाद सब्र का बांध टूटता हुआ इन कर्मचारियों का नजर आ रहा है। देखिए, दूसरी ओर भाजपा बगावत पर बड़ा फैसला लेने वाली है। जिन नेताओं की ओर से बगावती सुर सामने आए थे उन पर बड़ा एक्शन जल्दी हो सकता है। इसके लिए जल्दी ही एक बैठक बुलाई जा रही है और ये बैठक कल ही हो रही है। कार्य समिति की बैठक है, ऊना जिला में होगी और इसमें केंद्रीय ऊर्जा मंत्री मनोहर लाल खट्टर भी विशेष रूप से शिरकत करने वाले हैं। तीन बड़े फैसले होंगे। एक तो ये कि नया सदस्यता अभियान शुरू किया जा रहा है। दूसरा फैसला होगा उन लोगों पर जिन्होंने विरोधी स्वर बगावती सुर जिनकी ओर से यहाँ पर देखने के लिए मिले थे, उन पर एक्शन होने वाला है और इसके लिए एंटी पार्टी एक्टिविटी रिपोर्ट भी तैयार की गई है। इसी रिपोर्ट को देखते हुए फैसला होगा कुछ एक नेताओं पर। देखिए, सुजानपुर में उपचुनावों में हार का सामना भाजपा को करना पड़ा, गगरेट में भी, देहरा में भी, नालागढ़ में भी, कुटलैहड़ में भी। तो विशेष तौर से इन क्षेत्रों को लेकर ये मीटिंग बुलाई गई है। <clears throat> यहाँ कौन भाजपा नेता <clears throat> थे जिनकी ओर से बगावती सुर उठाए गए और इन्हें पार्टी से बाहर का रास्ता भी फिलहाल दिखाया जा सकता है। ये बड़ी जानकारी हम कहना चाहेंगे अगले कल क्योंकि बैठक होगी और क्या कुछ इसमें तय होता है ये बिल्कुल हमें देखना होगा। बात सिर्फ क्योंकि अभी की नहीं है, इससे पहले जब देखिए विधानसभा चुनाव हुए थे तो उस वक्त भी बगावती सुरों के चलते ही भाजपा को हार का सामना करना पड़ा था। एक तरह से डैमेज कंट्रोल करने में भाजपा के बड़े लीडर भी विफल रहे हैं और जब बगावती सुर काफ़ी ज़्यादा उठ जाए तो वैसे ही डैमेज कंट्रोल करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। लेकिन कौन से ऐसे चेहरे हैं जिनकी वजह से बार बार इस तरह की स्थिति सामने आ रही है, इन सभी बातों को लेकर देखिए अगले कल ऊना में मंथन होने वाला है और जैसा कि हमने कहा केंद्रीय ऊर्जा मंत्री भी इसमें शिरकत करने वाले हैं। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू दिल्ली दौरे पर हैं और यहां केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से इन्होंने मुलाकात की है। इन्होंने मांग उठाई है उस राशि को लेकर जो अभी तक himachal को नहीं मिल पाई है। पिछली बार प्राकृतिक आपदा आई थी और यहाँ एक स्पेशल टीम भी केंद्र से पहुंची थी आकलन करने के लिए। ये प्राकृतिक आपदा के बाद केंद्रीय टीम की ओर से आकलन किया गया था और ये माना जा रहा था कि नौ हज़ार बयालीस करोड़ रुपए तक का यहाँ नुकसान हो गया है और जल्दी ही ये राशि दी जाएगी मुआवजे के तौर पर himachal को, ताकि प्रभावितों की मदद की जा सके। तो Himachal प्रदेश की आर्थिक स्थिति से अवगत करवाया है अमित शाह को मुख्यमंत्री ने और साथ ही साथ यहाँ की संवेदनशीलता से भी अवगत करवाया है। ये जो आकलन किया गया था केंद्रीय टीम की ओर से, इस राशि को जल्द से जल्द जारी किया जाए, ये मांग मुख्यमंत्री ने रखी है अमित शाह के समक्ष, क्योंकि प्रभावितों को भी इसकी ज़रूरत है, सरकार को भी इसकी ज़रूरत है। हालात ठीक नहीं हो पाए हैं, कुछ एक जगहों पर नुकसान हुआ था, अभी तक उसकी भरपाई नहीं हो पाई है, मरम्मत के कार्य बीच में लटके हुए हैं, तमाम तरह की परेशानियों से अवगत करवाया गया है केंद्रीय गृह मंत्री को। लेकिन देखना होगा राशि कितनी जल्दी जारी हो पाती है, क्योंकि अब तो एक साल का समय हो गया है। यही वो समय था, यही वो महीना था जब काफ़ी ज़्यादा नुकसान पिछले वर्ष हो रहा था।
इसके अलावा लाहौल स्पीति में अंतर्राज्यीय सीमा पर सरचू और शिंकुला में सरकारी भूमि पर अनधिकृत कब्जे पर उचित कार्रवाई की भी मांग की गई है। दरअसल वहां पर जो कब्जा कर लिया गया है अवैध तरीके से, इस पर भी कार्रवाई करने की मांग मुख्यमंत्री की ओर से अमित शाह के समक्ष उठाई गई है। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने एक और बड़ा दावा किया है। पहले ये जयराम ठाकुर ने ही कहा था कि 125 यूनिट तक जो निःशुल्क बिजली दी जा रही है या बिजली पर जो सब्सिडी मिल रही है उसे बंद किया जाएगा। इसके बाद दूसरा दावा नेता प्रतिपक्ष ने ये किया है कि बेटियों की शादी के लिए जो शगुन योजना शुरू की गई थी, इसमें राशि दी जाती दी जा रही थी गरीब बच्चों, गरीब लोगों की बच्चियों को, ताकि उनकी शादी समय रहते हो सके और अच्छे से उनकी शादी हो पाए, तो शगुन योजना शुरू की गई थी, लेकिन अब ये भी सरकार की ओर से बंद की जा रही है। ये नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने आरोप लगाया है कि शगुन योजना भी बंद कर दी गई है और इस बारे में पूरी जानकारी जयराम ठाकुर ने ये दी है कि एक साल का समय हो गया है, अभी तक आवेदन लंबित पड़े हैं, हर जिले में सैकड़ों आवेदन हैं जिसमें कि बच्चियों की शादी के लिए राशि मांगी गई है, लेकिन ये राशि उन्हें मुहैया नहीं करवाई जा रही है। जबकि सरकार के पास बजट था, उसके बावजूद भी बेटियों की शादी के लिए ये राशि नहीं दी गई और अब ये बजट भी लैप्स हो गया है, यानी कि जो बजट केंद्र सरकार से आ रहा था वो भी लैप्स हो गया है। और इससे ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण कुछ नहीं हो सकता है कि जहां शादी के लिए राशि जारी की गई हो उसके बावजूद भी ना दी गई हो, तो ऐसे में कई तरह के सवाल उठते हैं और सुक्खू सरकार को इस पर जवाब भी देना चाहिए। पहले निःशुल्क बिजली बंद कर दी गई, 125 यूनिट तक जो बिजली दी जा रही थी उस पर ये बड़ा और नकारात्मक फैसला सुनाया गया है लोगों के लिए, जिसे लोग स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं है, कुछ एक कमेंट्स पॉजिटिव भी इसे लेकर आ रहे हैं। बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि फ्री जो सुविधाएं दी जा रही है वो बंद होनी चाहिए, क्योंकि इससे जो निर्भरता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है सरकार पर, आम लोगों की भी। और दूसरी बात, अब देखिए जो बड़ा दावा यहाँ जयराम ठाकुर की ओर से किया गया है वो शगुन योजना को लेकर है कि बेटियों की शादी के लिए राशि ही सरकार अब नहीं दे रही है। सैकड़ों आवेदन पेंडिंग है, लोगों को दर बदर भटकना पड़ रहा है, ऐसे में बच्चियों की शादी नहीं हो पा रही है समय से, क्योंकि उनके माता पिता बहुत गरीब है, अफोर्ड नहीं कर पा रहे। और विशेष तौर से ऐसी बेटियों की शादी के लिए ये योजना शुरू की गई थी जो अनाथ है। JBT नियुक्ति में बड़ा पेच फंस गया है। हालांकि पिछले कल टीजीटीज को लेकर तो ऑर्डर जारी हो गए हैं, टीजीटी बैच वाइज भर्ती अब एक तरह से कंप्लीट हो गई है क्योंकि पोस्टिंग स्टेशंस के साथ ऑर्डर जारी हुए, लेकिन JBT में लिस्ट तैयार होने के बाद भी ऑर्डर जारी नहीं हो पा रहे हैं। दरअसल पोस्टिंग स्टेशंस के साथ लिस्ट तैयार कर दी गई थी, लेकिन अब इसमें परिवर्तन हो रहा है और परिवर्तन होने का कारण लिस्ट में ये है कि अभी कुछ एक प्राइमरी स्कूल्स में युक्तिकरण हो रहा है, यानी कि रैशनलाइजेशन की जा रही है, जहां शिक्षक कम है या फिर एनरोलमेंट काफ़ी ज़्यादा कम है। कुछ एक स्कूलों को क्योंकि मर्ज भी किया जाना है, कुछ बंद कर दिए जाएंगे, कुछ एक साथ मर्ज किए जाएंगे।
जो क्लस्टर सिस्टम वाली खबर हमने आपको दी थी उसी के तहत। तो इसी वजह से अभी तक ये लिस्ट फाइनल नहीं हो पाई है। पहले देखा जाएगा किन स्कूलों में आवश्यकता है, कहाँ पर एनरोलमेंट कम है या कहाँ सबसे ज़्यादा है, उसके बाद ही ये पोस्टिंग स्टेशंस की लिस्ट अलग से आएगी और फिर दोबारा से ये फाइल सरकार को भेजी जाएगी ताकि फाइनल मंजूरी JBT बैच वाइज नियुक्ति में भी मिल सके। तो फिलहाल के लिए यही जानकारी, फिर मिलेंगे नई खबर के साथ। देखते रहिए divyahimachaltv. धन्यवाद।